Hello students, welcome to PVRstudy। तो क्या आप लोग हमारी आवाज़ सुन पा रहे हैं? आ, तो जैसा कि आपको पता है इस समय आपका निर्देशांक ज्यामिति चल रहा है, जिसे इंग्लिश में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री बोलते हैं। हिंदी मीडियम वालों को तो बहुत अच्छे से पता होगा निर्देशांक ज्यामिति, लेकिन जो इंग्लिश मीडियम वाले हैं वो थोड़ा सा हिंदी में कंफ्यूज होते हैं, तो इसलिए मैं उन्हें बता दूं इसे कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री बोलते हैं। बेटा 7.2 चल रहा है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से आज हमें करना है। एक प्रकार से ये आपका एक नया चैप्टर है, तो क्लास को पूरा एंड तक देखिएगा, बीच में धोखा दे के मत जाइएगा, ठीक है। क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर। मैथ में क्वेश्चन समझ जाओ ना तो पूरी कहानी समझ में आ जाती है, आप सोल्यूशन समझ जाओगे, लेकिन पहले क्वेश्चन समझिए। कहता है ये एक्सरसाइज 7.2 class10 गणित क्वेश्चन 1, यहाँ तक तो क्वेश्चन है नहीं, क्वेश्चन शुरू होता है वहां से जहां लिखा है उस बिंदु का निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो बिंदुओं minus one comma seven, four comma minus three को मिलाने वाले रेखाखंड को 2 3 के अनुपात में बांटता है। मतलब कुछ ऐसे है भैया, यहाँ पे देखिए, आ, मैं इसे बना रहा हूं, अभी क्वेश्चन हटा के तो मैं दिखाऊंगा, ठीक है, समझना बाबू, ठीक है। तो मैं थोड़ा छोटा सा बना दूं अगर आप कहो तो, ऐसे कुछ ना, आ, ये थोड़ा सीधा सीधा आप लोग खींचोगे इसको। हम मान लेते हैं कि इन बिंदुओं के जो आ, स्टार्टिंग और मिड पॉइंट ये ए है और ये बी है। एक बार फिर से क्वेश्चन पढ़ते हैं, ऊपर से मैं क्वेश्चन नीचे कर दूंगा तो बेहतर रहेगा। कह रहा है उस बिंदु का निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो बिंदुओं माइनस वन कामा सेवन, यानी पहला बिंदु माइनस वन कामा सेवन है, तो भैया बाबू ये है आपका माइनस वन कामा सेवन, और अगला बिंदु क्या कह रहा है फोर कामा माइनस थ्री को मिलाने वाले रेखाखंड को, तो भैया फोर पॉइंट थ्री ये है, हाँ ये क्या है फोर माइनस थ्री, ओके। कह रहा है इनको 2 3 के अनुपात में बांटता है, तो भैया बाबू इसका मतलब इनको 2 और 3 के अनुपात में कोई बांट रहा है ऐसे। हम उस पॉइंट को मान लेते हैं ये पॉइंट है, इसका नाम आप पी क्यू कुछ भी रख सकते हो। तो ये 2 और ये क्या है 3, ये 2 3 हमने इसको काहे लिखा पता है, क्योंकि वो कह रहा है 2 3 के अनुपात में बांट रहा। 2 3 का मतलब ये है कि जैसे अगर आ, कोई लाइन है, इसके हम 3 टुकड़े कर दें भैया बाबू, अगर इसके 3 टुकड़े कर दें तो इसका एक टुकड़ा ये 2 है, हाँ, और इसका ये दोनों, ये दोनों मिला करके आप इसे क्या कह सकते हो 3। समझ में आया? तो कुछ ऐसे ही 2 3 का अनुपात में विभाजित करेगा तो हम पॉइंट बनाएंगे, ठीक है। अब देखिए विभाजन का एक सूत्र होता है छोटा सा प्यारा सा, उसी फार्मूले को लगाएंगे और इसको हल कर ले जाएंगे। क्वेश्चन अभी के लिए हटा रहा हूं, अभी फिर से स्क्रीन पे मैं दिखा दूंगा, यू डोंट वरी, ओके। चलो तो आप यहाँ पे लिखिए विभाजन सूत्र, विभाजन सूत्र जिसे इंग्लिश में सेक्शन फार्मूला बोलते हैं ना, क्यों भाई यही तो है, लिख लो फटाफट।
इंग्लिश में हम बहुत ज़्यादा अच्छे से तो नहीं बता सकते, लेकिन हिंदी में बहुत मस्त बताएँगे। हाँ इंग्लिश मीडियम की क्लास भी चलवा देंगे, लेकिन अभी थोड़ा सब्र रखिए। बच्चे अभी हज़ारों में हैं, लाखों में हो जाए तो इंग्लिश वालों का भी चलेगा। ये यम वन वाई टू धन यम टू वाई वन, नीचे यम वन और धन एम टू। इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं ना? ठीक है। आप कहोगे कि यम वन एम टू कहाँ से मिलेगा? तो देखो चचा, ये यम वन है, इसको नीचे लिख लें तब भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ऊपर हो सकता है मैं लिखूं तो आपको ना दिखाई पड़े, ऊपर कम जगह है। तो इसे आप यम वन ले लो, इसे एम टू, ठीक है। भैया हो, बाबू हो, ये एम वन एम टू तो हो गया, ये आपका एक्स वन वाई वन हो जाएगा, ये एक्स टू वाई टू हो जाएगा, ठीक है। इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन तो नहीं होगी? नहीं, ठीक है। ये यक्स वन है और वाई वन है, ये आपका यक्स टू है और वाई टू है, डोंट वरी, ओके। तो यम वन का मान क्या है भाई, देख के बताओ जल्दी से। देखो बाबू यहाँ पे यम वन का मान दो है ना, तो आप इसमें मान रखोगे यम वन की जगह पे दो, एक्स टू, एक्स टू देखो यहाँ तो है नहीं, एक्स टू यहाँ है जिसका मान है चार, क्लियर। उसके बाद क्या करोगे, बीच में plus M two, M two का मान यहाँ से रखोगे तीन, एक्स वन, एक्स वन का मान यहाँ से रखेंगे बच्चा तो माइनस वन, कंफ्यूजन होगी तो बता देना, एम वन एम टू को जोड़ देंगे, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। चलिए एम वन, एम वन मतलब two, Y two, Y two का मतलब ये माइनस तीन, एम टू और वाई वन मतलब ये सेवन, कोई कंफ्यूजन नहीं। नीचे बढ़ते चलो फटाफट। तो देखो बच्चा ये आठ हो जाएगा और ये प्लस माइनस का मल्टीपल माइनस हो जाएगा तो माइनस तीन हो जाएगा। आठ में से तीन घटाएँगे तो कितना आएगा भाई, पाँच आएगा ना। लेकिन मैं एक बार फिर से लिख देता हूँ, आठ माइनस तीन बटा पाँच, इसको हल करेंगे माइनस में छः आएगा और ये प्लस में सेवन अपान पाँच, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को नहीं, ठीक है। तो देखो भाई नीचे दिख रहा ना बाबू, इनको घटा लेंगे तो ये आएगा पाँच बटे कितना आएगा, पाँच बटे पाँच। क्यों, पाँच में से इसमें से आठ में से तीन जाएगा तो पाँच बचेगा और ये प्लस माइनस घट जाएगा तो वन अपान फाइव आएगा। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए, लेकिन मुझे लग रहा है कुछ गड़बड़ हो रहा है ये, सॉरी उसके लिए। गड़बड़ कहाँ हुआ हे भाई साहब, यहीं से गड़बड़ हो गया, तीन सते इक्कीस होगा। देखो बाबू ये थोड़ा सा मिस्टेक हो रहा था, तीन सते इक्कीस, तो ये प्लस का पंद्रह आएगा, हम्म प्लस का पंद्रह आएगा ना। इसको हम अभी और भी सिंप्लीफाई कर सकते हैं ऐसे, तो वन अपान वन हो जाएगा और ये तीन आ जाएगा। फाइनल में हम इसे लिख सकते हैं वन कामा थ्री, यानी हमारा जो वो पॉइंट आया वो वन कामा थ्री आया। पूछा क्या था इसमें बच्चा, एक बार क्वेश्चन फिर से दिखाऊंगा मैं, फिर आप नोट करना, अभी रुके रहो, एक बार प्रश्न को फिर से देख लो, फिर आप नोट करना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पहला दिखाओ भाई, स्क्रीन पे देखिए आ गया क्वेश्चन, पढ़ लीजिए फिर लिखवा दूंगा मैं, हट जाऊंगा। कह रहा है उस बिंदु का निर्देशांक ज्ञात कीजिए जो बिंदुओं माइनस वन कामा सेवन और फोर कामा माइनस सेवन को, फोर कामा माइनस थ्री को, स्क्रीन देखो, को मिलाने वाले रेखाखंड को दो तीन के अनुपात में बांटता है। तो भाई उस बिंदु का निर्देशांक कितना है, वन कामा थ्री है। क्वेश्चन देखिए, अब नीचे आप लिख लीजिए, मैं लाइनें बोल रहा हूं, लिख लीजिए सुन के, लिखिए। अतः उस बिंदु का निर्देशांक एक कामा तीन है, अतः उस बिंदु का निर्देशांक वन कामा थ्री है जो बिंदुओं, जो बिंदुओं minus one comma seven, minus one comma seven और फोर कामा माइनस थ्री को दो तीन के अनुपात में विभाजित करता है। अतः उस बिंदु का निर्देशांक वन कामा थ्री है जो बिंदुओं माइनस वन कामा सेवन और फोर कामा माइनस थ्री को दो तीन के अनुपात में विभाजित करता है। हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। देखो बाबू, क्लास को पूरा एंड तक देखना, बीच में छोड़ के बिल्कुल भी नहीं जाना, कहीं छोड़ के ना जाना तुम वादे हजार करके, बिल्कुल नहीं। चलो, नजर आपकी क्वेश्चन पे होनी चाहिए और दिल ना हमारे पास, मतलब दिल हमारे पास का मतलब मैं दिल लगाने को नहीं बोल रहा हूं, बस थोड़ा सा जब तक पढ़ रहे हो ना तब तक के लिए, क्योंकि कहते हैं ना जहां पे दिल लग जाता है वहीं पे मन भी चला जाता है। तो जब तन मन धन जहां इकट्ठा हो जाएगा तो काम तो वहीं होगा ना। क्वेश्चन पढ़ लियो, दिल और तन मन धन के बारे में सोचने लगे। Question number second, NCERT book कक्षा नौ की, कक्षा दस की एनसीईआरटी, एक्सरसाइज 7.2। कह रहा बिंदुओं फोर कामा माइनस वन और minus two comma minus three को जोड़ने वाले रेखाखंड का समत्रिभाजित करने वाले बिंदुओं का निर्देशांक ज्ञात कीजिए। अगर क्वेश्चन में कोई मिस्टेक होगा तो मुझे बता देना, क्वेश्चन में कोई मिस्टेक होगा तो मुझे बता देना, अगर टाइपिंग मिस्टेक होगी हल्का फुल्का तो ठीक है, डोंट वरी। चलो देखिए बच्चा, थोड़ा सा समझिए, इसमें एक वर्ड आ रहा है समत्रिभाजित। समत्रिभाजित का मतलब जान रहे हो? इसे तीन पार्ट में विभाजित किया जा रहा है। जैसे मान लीजिए कि हम कोई एक बिंदु खींच लेते हैं, मान लो कोई एक पॉइंट खींच लेते हैं और उसे क्या करेंगे, एक मिनट में खींच के आपको दिखाता हूं, ठीक है। कोई एक पॉइंट खींच लीजिए, खींचने के बाद उसे तीन भाग में आपको बांटना है, ठीक है। क्या करना है, तीन भाग में आपको बांट देना है। तो वो मैं आपको करके दिखा रहा हूं, आप ध्यान दो इधर साइड में, चलो करके दिखा देता हूं।
क्वेश्चन नंबर सेकंड ना, मान लीजिए एक लाइन खींचिए, इसे कह रहा है समत्रिभाजित करना ना, स्टार्टिंग पॉइंट ए और ये पॉइंट बी, क्लियर। इसे तीन भाग में बांटिए बराबर बराबर, तो हम मान लेते हैं ये हो गया, ये ठीक है, डन। एक दो तीन। क्वेश्चन कह रहा है बिंदुओं फोर कामा माइनस वन और minus two comma minus three को जोड़ने वाले रेखाखंड का समत्रिभाजित करने वाले बिंदुओं का निर्देशांक ज्ञात कीजिए। तो चाचा ये फोर कामा माइनस वन है, हाँ, और जो अगला बिंदु दिया था minus two comma minus three ये दिया, ठीक है, डन। आगे क्या कहता है भाई समझो, हम अगर मान लें कि इस कटान बिंदु का नाम P है, इसका नाम Q है, थोड़ा एक पल के लिए समझो आप, हम्म, एक पल के लिए आप समझो। तो इसमें अगर हम थोड़ा सा और बात करें, कहता है माइनस टू कामा थ्री को जोड़ने वाले ना, ध्यान देना, ध्यान देना, इसमें दो कटान बिंदु है, यानी जो मध्य बिंदु है इसमें मिड पॉइंट वो दो है। अक्सर हमने देखा अभी तक कि एक ही मध्य बिंदु होता है मिड पॉइंट, लेकिन इसमें दो है। तो हम इसमें एक काम करेंगे, इसमें हम दोनों को अलग अलग गेस करेंगे और इनको हम आगे बढ़ाएंगे जो इसमें कह रहा है। साथियों अगर हम P को मध्य बिंदु माने तो आपको पता है अगर P को मध्य बिंदु माने तो भाई ये दो हिस्सा हो जाएगा ना, हाँ पता हो जाएगा कि नहीं भाई, सीधी सी बात है ये एक हिस्सा बचेगा। पहले जल्दी से कमेंट करके बताओ ऐसा है कि नहीं भाई। ये रेखा मान लो अगर इतनी बड़ी है, ये मान लो तीन सेंटीमीटर है, तो तीन सेंटीमीटर में अगर हम P को मध्य बिंदु मानेंगे बाबू तो इधर दो सेंटीमीटर बचेगा ना, इधर एक बचेगा ना। लेकिन दूसरी कंडीशन मान लो कि अगर हमने मध्य बिंदु Q को माना तो भाई मध्य बिंदु अगर Q को मानेंगे तो ये एक सेंटीमीटर होगा, लेकिन यहाँ सेंटीमीटर नहीं लिखना क्योंकि सेंटीमीटर के बारे में बात नहीं की गई है, याद रखना, ठीक है। तो ये माइनस टू कामा थ्री है, आ, ये यहाँ पे डिस्टर्ब कर रहा है इसलिए इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ। हाँ, minus two comma minus three, done, okay. तो ये क्या हो जाएगा बच्चा बाबू, ये क्या हो जाएगा, ये टू हो जाएगा किसके लिए, जब हम Q को मध्य बिंदु मानेंगे तब ये कितना हो जाएगा टू, और जब हम P को मध्य बिंदु मानेंगे तो ये इधर का एरिया क्या हो जाएगा टू। भाई रेशियो की बात हो रही है यहाँ पे, कोई मात्रक नहीं दिया, इकाई नहीं दी है, ठीक है। आगे समझिए, इसमें हम कुछ लिखेंगे, मानेंगे, माना रेखाखंड ए बी को समविभाजित करने वाले बिंदु P और Q हैं। लिख लीजिए आप लोग, लिखो, मैं लिखूंगा नहीं। माना, माना रेखाखंड ए बी, रेखाखंड ए बी को समत्रिभाजित, समत्रिभाजित देखो वहां पे लिखा है, ऐसे लिख लो, सम त्रिभाजित करने वाले करने वाले बिंदु P और Q हैं। इतना लिख लिया? ठीक है, P और Q है, हो गया। अर्थात अर्थात मिटाने वाला कहाँ गया भाई? अर्थात लिखिए इसमें, अर्थात में क्या लिखोगे भाई? देखो अगर ये समत्रिभाजित करेगा बाबू तो AP, अब अर्थात के बाद लिखो, अर्थात AP equal P Q equal Q B, बोलो होगा कि नहीं? जितना AP होगा उतना PQ होगा, उतना QB होगा, QB होगा, क्योंकि ये समत्रिभाजित कर रहा है। डन। क्वेश्चन स्क्रीन पे है, ध्यान से देख लीजिए, लिख लीजिए, मैं इसे हटा दूंगा फिर, ठीक है, ओके। आगे क्या करेंगे भाई, सामने से मैं हटूंगा नहीं तो आप देखोगे कैसे, मुझे हटना पड़ेगा इधर या इधर, ठीक है। तो आप जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट, जैसे होता जाए। नीचे लिखिए, अतः पी रेखाखंड ए बी को एक दो अनुपात में विभाजित करता है। अतः पी रेखाखंड ए बी को, रेखाखंड ए बी को लिख लो भाई, रेखाखंड ए बी को एक अनुपात दो में विभाजित करता है, विभाजित करता है, ठीक है, डन। क्वेश्चन हट गया, ठीक है। अब देखो बच्चा, अगर ये विभाजित कर रहा है एक दो के अनुपात में पी जो बिंदु है, तो बाबू ये विभाजन का सूत्र आप जानते हो कि नहीं? हाँ, नीचे लिख लीजिए विभाजन सूत्र से, विभाजन सूत्र को सेक्शन फार्मूला बोलते हैं इंग्लिश में, जानते हो कि नहीं? क्यों भाई, यही तो होता है ना। तो लिख लो फटाफट। आ, अब हम ये Q को यहाँ से गायब कर देंगे और P को दिखाएंगे मध्य बिंदु और AB को वैसे रखेंगे, अभी तो निकालेंगे ना। हाँ, तो चलो एक और हम ऐसे फिगर बनाएंगे यहाँ पर, ध्यान देना। इसको हम बिंदु B मानेंगे, इसको A मानेंगे और यहीं पर हम इसको क्या मानेंगे बाबू, P मानेंगे। भाई सीधी सी बात है, इधर दो हिस्सा है तो इसे दो और इसे एक, ये बात ध्यान देना। बिंदु A का जो निर्देशांक था, इसका जो कोऑर्डिनेट था उसको ऐसे लिख लेंगे फोर और माइनस वन, और ये क्या था चच्चा, माइनस टू कामा माइनस तीन। इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं। जब हम इसका मिड पॉइंट के बारे में बात करें, विभाजन सूत्र यूज कर रहे हैं, तो ये एम वन हो जाएगा, ये एम टू हो जाएगा, ठीक है, डन, इसमें कोई दिक्कत नहीं। तो चलो बच्चा सूत्र लगा लो बाबू। आ, फार्मूला मैं इधर साइड में लिख रहा हूँ, थोड़ा छोटा लिखूंगा, ध्यान देना। यक्स कामा वाई इक्वल, सूत्र हर किसी को लगभग पता है, एम वन एक्स टू और बीच में प्लस ना, हाँ? अब ये एम टू हो जाएगा, ये एक्स वन हो जाएगा, एम टू एक्स वन, नीचे एम वन एम टू को जोड़ देते हैं।
ठीक है, क्लियर? आ, लेकिन हमारे साथ थोड़ा लोचा हो रहा है। वो क्या हो रहा है कि हमारे आगे जगह नहीं बच रही। वैसे इसे चाहिए कि दोनों जो फार्मूला होता है ये दो पार्ट में होता है, दोनों बगल बगल लिखा जाता है। तो मैं इसे थोड़ा नीचे लिख दूं अगर तो अच्छा रहेगा ना। हम्म? या फिर मैं इस फिगर को यहाँ से हटा देता हूँ, ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, मैं अभी उस चित्र को हटा के उधर बना दूंगा, आप लिखते जाओ। आपको कुछ नहीं करना, आपकी कॉपी है तो आप इसे नीचे ऊपर लिख सकते हो, बना सकते हो। तो मैंने इस फिगर को बनाया था, आप इसे पहले बना लेना, फिर नीचे इसे हल करना, मतलब अगल बगल नहीं करना। हमारे में जगह है बगल में तो मैं बगल में बढ़ा रहा हूँ। हाँ, जिधर जगह रहेगी उधर फैलेंगे। तो इधर हो जाएगा एम टू वाई वन और धन M one Y two upon M one धन एम टू। इसमें किसी को कोई परेशानी हैरानी नहीं ना? ठीक है, एम वन वाई टू आप इस तरह से कर सकते हो। ठीक है, एम वन ये हो गया। देखो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान दो भाई, आ, ये एम वन एम टू का सीरीज है ना, तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, नहीं तो थोड़ा सा ये ऑड लगेगा आपके लिए, इसे सीरियल में ही कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। M one M M two, ठीक है, वाई वन वाई टू, ओके, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना। ये जो है थोड़ा उल्टा सीरीज में, जैसे इधर हुआ था सेम वैसे करिए। मैं थोड़ा पलट दिया था, गुड़ा उड़ा करोगे वैसे आएगा तो एक, आप ऐसे सोचो कि चार में तीन जोड़ोगे, तीन में चार आएगा, वही बात, बात वही होगी। लेकिन हाँ, हो सकता है इसमें थोड़ा सा आपको दिक्कत हो जाए तो आप काहे को पहले रिस्क लोगे। वाई वन वाई टू, ठीक है, हाँ चलिए वाई टू वाई वन, जैसे यक्स है पहले एक्स टू है फिर एक्स वन है, वैसे वाई में भी वैसे ही रहेगा। इतना हो गया, इसे लिख लीजिए। अब इनके सारे मान हम रख देंगे, ठीक है। ये फिगर तो बच्चा आप लोगों ने बना लिया होगा ना बाबू, यहाँ पे दिख रहा है ना? हाँ दिख रहा है, ठीक है, आ, नो टेंशन। तो बी का मान कितना था, minus two comma minus three, और ए का मान कितना था, फोर और माइनस वन, ये ए था। यहाँ पर दो हिस्से में एक को लेकर के हमने आ, कुछ ऐसा समझौता किया था। क्लियर? चित्र को मैंने ऊपर भेज दिया, जो हमारे साथ में जुड़े शुरू से वो समझ रहे होंगे। ये फिगर को ऊपर नहीं बनाना है, पहले ये पूरी कहानी लिख लेना है बाबू यहाँ तक। हाँ, कहाँ तक? विभाजन सूत्र से यहाँ तक लिख लेना है। उसके बाद ये चित्र बनाना था जो मैंने पहले बनाया था, उसके बाद इसको लिखना है, फिर सारे मान रखने हैं। मैंने एडजस्ट करने के लिए ऊपर बना दिया, अगर आप शुरू से देख रहे हैं तो आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए एम वन का मान रख दो बाबू यहाँ से। ये देखो एम वन, एम वन का मान वन है, into X two, X two का मान क्या होगा भाई साहब? देखो यहाँ पे एक चीज़ समझ लो, आप एक को एक्स वन वाई वन मान लो, एक को एक्स टू वाई टू मान लो, तो हम इसे क्या मानेंगे भाई साहब? हम इसे मानेंगे बाबू एक्स वन वाई वन, ठीक है। इसे हम एक्स वन वाई वन मानेंगे। यहाँ पर जगह थोड़ा कम है इसलिए मुझे इसी में घिराना पड़ रहा है इसे। ये एक्स वन वाई वन, कोई दिक्कत नहीं ना।
ये एक्स टू और वाई टू, ठीक है, डन। अब समझना, मान रख दीजिए, एम वन का मान हो गया, एक्स टू का मान वहां से लेके आओ माइनस दो, ठीक है, लिख लो फटाफट। एम टू, एम टू का मान वहां पर दो है, ये देखो दो है, और एक्स वन, एक्स वन का मान यहाँ से ले लो बाबू, यहाँ से ये चार है ना, एम वन एम टू, इसमें किसी को कोई हैरानी कोई समस्या नहीं, ठीक है। अब देखो हम अगला मान रखेंगे एम वन, एम वन का मान वन है, वाई टू, वाई टू का मान देखो बाबू यहाँ पे है माइनस का थ्री, हाँ, और plus M two, M two का मान टू दिया है, और वाई वन, वाई वन का मान कहाँ दिया है चाचा, हाँ भाई कहाँ दिया है, आ, इसका वाई वन का मान ये यहाँ से दिया माइनस वन, और एम वन एम टू ये ऐसे जुड़ जाएगा। इनको हम हल करेंगे तो एक नया मान आएगा जिसे हम यहाँ हल करके लिखेंगे। जो हमारे साथ में जुड़ा उसे सब समझ में आएगा, जो इसे बाद में देखेगा वो उल्टा पुल्टा लिख लेगा, जो शुरू से देखेगा उसे पता है कि हमने क्या क्या कैसे कैसे लिखा है। जैसे मैं लिखा था वैसे तुम्हें लिखना है। अगर तुम बाद में देखोगे तुम खुद नहीं समझ पाओगे पहले इसको लिखूं कि पहले इसको लिखूं कि पहले इसको कि उसको क्या करूं। इसलिए सीरियल से देखो, बीच बीच में मैं स्क्रीन पूरा दिखाता हूं सामने से हट करके, आप बहुत अच्छी तरीके से नोट कर सकते हो। इनको हल करेंगे भाई माइनस दो हो जाएगा, इनको गुणा करेंगे बाबू आठ हो जाएगा, तो माइनस दो और प्लस आठ, ये फाइनल में आएगा आपका क्या, माइनस दो प्लस का आठ, नीचे आएगा तीन, दो एक तीन, ये माइनस तीन और ये माइनस का दो, यानी माइनस का पाँच आ जाएगा अगर आप इसे जोड़ोगे तो। हम्म ठीक है, तो माइनस का तीन और माइनस का दो, इसमें कोई दिक्कत नहीं, ये माइनस तीन और ये माइनस दो, क्योंकि माइनस में गुणा होगा तो माइनस हो जाएगा। तो भाई साहब बाबू ये कितना हो जाएगा, छः बटा तीन, ये हो जाएगा आपका माइनस पाँच बटा तीन, इसे काटोगे तो दो बटा माइनस पाँच बटा तीन, मतलब two comma minus five upon three. लिखिए इतना, फटाफट लिखते जाइए। क्वेश्चन में पूछा क्या था, पहले हम क्वेश्चन को पढ़ेंगे, ठीक है। क्वेश्चन में क्या पूछा था, क्वेश्चन फिर से एक बार दिखा देता हूँ, दूसरा दिखाओ भाई, नौवां नहीं दूसरा। हाँ देखो, कह रहा था बिंदुओं फोर कामा माइनस वन और minus two comma minus three को जोड़ने वाले रेखाखंड को समद्विभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात कीजिए, ठीक है, डन। तो अभी तो पूरी कहानी नहीं हुई ना, बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात कीजिए, ये तो बिंदु P का निर्देशांक आया, आप लिख सकते हो, नीचे लिख लो चाहे तो। अब मैं इसको हटा रहा हूँ क्वेश्चन। अतः बिंदु P के निर्देशांक बराबर two comma minus five upon three, तो ये हो जाएगा two comma minus five upon three.
ये P के लिए हो गया। इसी तरह से बाबू ये P का मान हमें आ गया, यहाँ पे हम लिख लेते हैं, अब ये कहानी मिटा दे रहा हूँ। हाँ, इसका मान आ गया कितना, two comma minus five upon three. इसी तरह से मेहनत करके सब कुछ ऐसे ही करना, हमें Q का भी मान निकालना है, इन्हीं दोनों का निर्देशांक पूछा था। इतना लिख लीजिए, फिर मैं इसको मिटा के आगे बढ़ूंगा। बहुत जल्दी करिए फटाफट, इतना उतारिए, हो रहा है ना, तो मैं इसे मिटा सकता हूँ, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो बस। देखो साथियों, अगर आप इस क्लास को जब से मैं पढ़ा रहा हूँ, मतलब ये क्वेश्चन जब शुरू हुआ है तब से अगर आप नहीं देख रहे हैं तो आपको हो सकता समझ में ना आए, इसलिए आप इस क्लास को तभी से शुरू करोगे जब से मैंने ये क्वेश्चन शुरू किया है, दूसरा वाला, ठीक है। हर एक क्वेश्चन जब से शुरू हो रहा है तभी से आपको उसको पढ़ना है। और सही बात तो ये है कि आपको जब ये क्लास शुरू होती है तभी से पढ़ना है, सीरीज आपकी एक जैसी होनी चाहिए, तब सब कुछ सिस्टम से समझ में आता जाएगा। देखिए इसी प्रकार बिंदु Q के लिए, ठीक है, सब कुछ वैसे ही करना है साथियों जैसे मैंने उसमें किया था, इसमें कुछ अलग नहीं है, सारे मान वैसे ही रख लेना है, ठीक है। मैंने दोबारा से इसे बनाया है। इसी प्रकार बिंदु Q का निर्देशांक निकालेंगे, जैसे P का आ गया। तो साथियों आप सभी को पता है कि यक्स वाई बराबर क्या होता है फार्मूला, यक्स कामा वाई, ये फार्मूला होता है एम वन एक्स टू, ठीक है। तो एम वन ये है और एक्स टू कहाँ है भाई, इसको अगर हम एक्स वन वाई वन मान लेंगे, उसको एक्स टू वाई टू तो बन जाएगा ना। लिख लो एक्स वन वाई वन और इसको एक्स टू वाई टू, समझना। तो M one X two, M one ये है, एक्स टू यहाँ पर है माइनस दो, यानी फाइनल में आपका हो जाएगा एम वन, एम वन का मान दो, हाँ क्लियर, और एक्स टू, एक्स टू का मान माइनस दो, ठीक है, डन, और प्लस। अगला इसमें क्या होता है एम टू एक्स वन, अभी अभी सूत्र लिखा था थोड़ा सा जस्ट पीछे वाले में जो पी का निकाला था वैसे ही करना है, ठीक है। तो इसमें भी इसका मान रख दीजिए आप, इसका एम टू एक्स वन का, तो एम टू का मान क्या है, वन है ना, वहां पे देखो पहले फटाफट, एम टू का मान क्या है, वन है ना, हाँ ठीक है। तो one into X one, X one क्या भाई, देखो यहाँ पे दिख रहा है ना फोर है, तो ये फोर हो गया upon M one plus M two, तो भैया एम वन दो है, एम टू वन है, ये आपका एक हो गया। एक हिस्सा और करना है, आ, आगे फिर वही लफड़ा फंस रहा जैसे उसमें फंस रहा था, तो मैं इसको नीचे ऊपर कर दूंगा, ठीक है, अगल बगल ही करना है हमें। मैं इसको ऐसे साइड कर दे रहा हूँ, समझते चलना। इसके बाद में आपको इसको बगल में ही लिखना है, जैसे भी आपके यहाँ जगह रहेगी वैसे कर लेना। तो देखो बाबू अगला जो सूत्र होता है वो क्या होता है, M one Y two, M one Y two और एम टू वाई वन। तो एम वन, एम वन का मान क्या है, दो है, और वाई टू, वाई टू का मान यहाँ से देखो माइनस तीन है, हाँ बीच में प्लस, एम वन हाँ वाई टू और एम टू और वाई वन वाई वन मतलब माइनस वन। क्यों भाई? यही तो होगा ना। नीचे M one plus M two यानी वन प्लस टू। इनको फाइनल में हल करेंगे तो ये दो दूना चार, ये माइनस का चार आएगा और ये प्लस का चार आएगा बाबू। इस बात को यहाँ से समझना। तो माइनस का चार और प्लस का चार घट जाएगा तो हो जाएगा ज़ीरो तो ज़ीरो बटा तीन आएगा, समझ लेना। इनमें क्या होगा, तीन दूना छः माइनस का छः आएगा और ये वन और वन दोनों मल्टीपल होगा तो प्लस माइनस का चिन्ह माइनस हो जाएगा, माइनस का छः और माइनस का वन, समझना। ये माइनस का छः और माइनस का वन अपान थ्री, फाइनल में ये माइनस का सात बटा तीन आएगा। क्या आएगा? आप लिख सकते हो इसे, ये ऐसे बराबर कर लेना, ठीक है, क्लियर। ये ध्यान देना यहाँ पर मैं क्या कहानी आपको समझा रहा हूँ, ये आपकी एक लाइन है, समझना। ये लगाना है, ये कामा लगा के ये लगाना है, हाँ ये तो ऊपर का हिस्सा है, शुरू से जो देख रहा है उसे सब समझ में आ रहा है, सीधा सीधा इसको लगाना है ऐसे। फिर नीचे दूसरी लाइन में ये करना है, तीसरी लाइन में ये जब भाग दोगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा और ये माइनस सात बटा तीन, यानी क्यू का निर्देशांक ज़ीरो और सात बटा तीन आया माइनस में, ठीक है ना बच्चा। तो बाबू आप इसे लिख सकते हो, जो आपका क्यू का निर्देशांक आया क्या आया, क्यू का निर्देशांक ज़ीरो और माइनस सात बटा तीन, यानी हमें पी और क्यू दोनों के निर्देशांक मिल गए। तो क्यू का निर्देशांक हम यहाँ ले जाके लिख देंगे, कहाँ पे, यहाँ पे, ये तो मैं बनाया था ज़ीरो और माइनस सेवन अपान थ्री, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं, ठीक है, लिख लीजिए फटाफट। कोई भी संकोच है तो निसंकोच आप बताइए कमेंट करके, ठीक है बच्चों। अगर आपने नहीं नोट किया तो आप शुरू से लिखिए इसे, पीछे से, पीछे से लिखोगे तो बहुत मजा आएगी, समझ में भी आएगा, सब कुछ अच्छा होगा। जल्दी करिए, हो गया। अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है साथियों। क्वेश्चन जल्दी से हल हो जाए इसलिए मैंने बहुत सारी चीज़ें आपको पहले से ही दिखा दिया है, ठीक है। क्वेश्चन पहले पढ़ते हैं, नीचे दिख रहा है, कह रहा है बिंदुओं तीन कामा तीन जो है माइनस में है, ठीक है, बिंदुओं माइनस थ्री कामा टेन और सिक्स कामा माइनस एट को जोड़ने वाले रेखाखंड को बिंदु माइनस वन कामा सिक्स किस अनुपात में विभाजित करता है। इसका कोई फिगर आपको क्वेश्चन में नहीं दिया है, मतलब चित्र नहीं दिया है, लेकिन उसे हम बनाने हैं, बगल में आप देख लीजिए। एक बार फिर से पढ़िए, बिंदुओं minus three comma ten and six comma minus eight को जोड़ने वाले रेखाखंड को, मतलब इन बिंदुओं को जो जोड़ने वाला रेखाखंड है उसको माइनस वन कामा सिक्स किस अनुपात में विभाजित कर रहा है, ठीक है, ये आपको ज्ञात करना है, ठीक है। तो मैंने क्या किया, माना दिए गए बिंदुओं को जोड़ने वाले रेखाखंड को बिंदु जो माइनस वन कामा सिक्स है वो के अनुपात वन के अनुपात में विभाजित कर रहा है, ठीक है, मैंने इसको मान लिया। के क्या है, एक नियतांक है, आप मान सकते हो इसे कुछ भी, ठीक है, तो फिजिक्स में मानते हैं फिलहाल, आप ऐसे मान लीजिए। हाँ, के का हमें मान निकालना है, इसलिए ऐसा माना गया। ओके, तो साथियों इसे हम ऐसे मान सकते हैं एम वन और एम टू, इसमें तो किसी को कोई डाउट नहीं। हाँ, क्लियर। अब हम ये सेक्शन फार्मूला लगाएंगे विभाजित करने वाला, आप सबको पता है। यहाँ पर आप क्या करोगे भाई, वहां पे आप देख रहे हो ना एम वन का मान के है, एम टू का मान वन है, तो सारे मान यहाँ ला के रख दोगे तो ये एम वन का मान क्या है, के है। लेकिन ये भी ध्यान रहे कि यक्स और वाई जो है इनके भी मान आपको दिए गए हैं। एक्स और वाई के जो मान है माइनस वन कामा सिक्स है, क्योंकि इसका मध्य बिंदु का मान दिया है ना माइनस वन कामा सिक्स। आप यहाँ पे लिखोगे माइनस वन कामा सिक्स, क्या लिखोगे, माइनस वन कामा सिक्स, थोड़ा अच्छे से लिखना सुंदर सा, minus one comma six. M one, M one का मान के इंटू एक्स टू, तो साथियों एक्स टू का मान क्या रखोगे बाबू, वहां से ध्यान दो भाई, कुछ लोग कंफ्यूज में होंगे। आ, यहाँ पे इसे आप यक्स वन और इसको वाई वन मान लीजिए, ये यक्स टू वाई टू मान लीजिए। अब किसी को कंफ्यूजन नहीं होगी। हाँ ठीक है, क्वेश्चन मैं हटा देता हूँ, अब क्लियर दिख रहा है। एम वन का मान के, एक्स टू का मान नीचे से ले लो सिक्स है, और प्लस सिक्स जो है वो प्लस में ही दिया है अगर आप ध्यान दो तो। एम टू, एम टू का मान वन है into X one, X one का मान खोपड़ी पे माइनस तीन दिया है, नीचे M one plus M two यानी के प्लस वन, इसमें किसी को कोई परेशानी नहीं। Comma M one, M one का मान के वाई टू, वाई टू का मान यहाँ पे माइनस आठ दिया है प्लस एम टू। ध्यान देना मैं जैसे बोल रहा हूँ, तुम्हारा खोपड़ी और दिमाग दोनों चलना चाहिए साथ साथ में। एम टू, एम टू का मान ये one, Y one, Y one का मान यहाँ नहीं है, यहाँ है टेन, और ये के प्लस वन। डन। चलिए ये माइनस वन कामा सिक्स ऐसे लिखते जाओ बराबर, ये आपका सिक्स के हो जाएगा बच्चा, और ये प्लस माइनस का मल्टीपल माइनस हो जाएगा बबुआ, तो माइनस का तीन आएगा ना राजा। हाँ कोई दिक्कत इसमें नहीं ना, तो ये के प्लस वन, ठीक है। ये माइनस और प्लस का मल्टीपल करोगे तो माइनस में आएगा, आप सबको पता है। तो ये माइनस का आठ के आएगा, माइनस का एट के, और ये प्लस का टेन, क्योंकि टेन का इसमें मल्टीपल किया जाएगा, और ये के प्लस वन, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को। अब क्या करेंगे साथियों, हमें एक्चुअली सिर्फ के का मान निकालना है, सिर्फ के का मान निकालना है ना। तो इसमें से भाई ये यक्स का मान था, मतलब ये यक्स था ये वाई था ना, यहाँ ऊपर देखो यक्स था वाई था ना, तो इसमें जो दोनों मान आते हैं ना भाई, ये यक्स का मान होता है ये वाई का मान होता है, आप सबको पता है। तो इसमें हम एक एक को बराबर करेंगे, यक्स का मान यक्स वाले के बराबर और वाई का मान वाई वाले के बराबर करेंगे, क्योंकि हमें सिर्फ के का मान निकालना है। एक्चुअली एक बार आ ही गया वन, तो हम सिर्फ यक्स वाले को ही आपस में बराबर करके इनके मान ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे आगे, अब लिखो माइनस वन, इसको इसके बराबर करना है, ठीक है। अ, ये ऐसे हो जाएगा माइनस वन इक्वल सिक्स के माइनस थ्री और ये के प्लस वन। इसको हमें सॉल्व करके यहाँ से के का वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है। इसे आप सभी कर लोगे कि नहीं कर लोगे ना? तो भैया हो इतना करने के बाद में बाबू क्या करेंगे, हम वहाँ कहीं चलेंगे, या फिर नहीं तो इसको ऊपर मिटा के मैं ऊपर लिख देता हूँ, ठीक है। देखो कहीं जाना नहीं, देखिए अब हम ऊपर इससे ले चल के हल करेंगे, ठीक है। अब मुझे लग रहा है सिस्टम थोड़ा लो हो गया है, ऊपर साइड में मैंने ले चल के उसे लिख दिया है जो हमें निकालना था। हाँ ऊपर आ जाओ, सभी आ जाओ। ये देखो बच्चों, इसको माइनस में इसमें मल्टीपल कर देंगे बाबू, तो ये माइनस वन और ये के प्लस वन इक्वल ये सिक्स के माइनस थ्री आ जाएगा। यहाँ से के का वैल्यू फाइंड करेंगे, आपको पता है इसका मल्टीपल हो जाएगा माइनस का के प्लस और माइनस प्लस माइनस मल्टीपल, तो ये माइनस का वन इक्वल सिक्स के माइनस का थ्री, ये माइनस का के और प्लस सिक्स के, ये इधर आएगा मान लो, तो भाई साहब ये माइनस का सेवन के हो जाएगा और ये उधर जाएगा जब तो प्लस हो जाएगा, माइनस का दो आएगा, यानी के का वैल्यू सीधी सी बात है सात बटे दो आएगा, इसमें कोई लफड़ा नहीं। आप कक्षा दस में पहुंचे हो, आपको इतना पता है ये कैसे हो गया है ना। अगर ये नहीं पता तो आप बेसिक मैथ देखिए जीरो लेवल से। जो बच्चे पीछे नहीं लिख पाए थे, ऊपर वाला पार्ट मैंने मिटा दिया, वो बच्चे वीडियो को थोड़ा बैक करें पीछे, देखो आप आगे पीछे वीडियो स्किप कर सकते हो और फिर से जाके आप देख लीजिए, उसे लिख लीजिए, ठीक है साथियों। हो गया, तो इतना तो हो गया, के का मान तो आ गया, लेकिन अभी फाइनल नहीं हुआ। एक्चुअली फाइनल इसलिए नहीं हुआ क्योंकि हमने इसे के और एक के अनुपात में माना था। हाँ, क्योंकि हमने अनुपात क्या माना था, के और वन माना था, ये माना था ना। हम्म, अतः के का मान रखने पर, लिख लीजिए, के का मान रखने पर, तो के का मान सात बटा दो रखेंगे बाबू और ये वन, ठीक है। यहाँ से आप थोड़ा सा समझो आ, कि दो बटा सात आएगा भाई कि सात बटा दो आएगा, क्या आएगा ये थोड़ा लोचा हो रहा है। ये जब यहाँ से के निकालोगे तो दो बटे सात आएगा, थोड़ा उल्टा हो रहा था एक्चुअली, के यहीं रहेगा, ये सात इधर जाएगा तो ये दो बटा सात, ठीक है, टू अपान सेवन आएगा ना बाबू। तो ये आपका two upon seven into, sorry into नहीं, अनुपात का चिन्ह। अब इस जब अनुपात को हम हल करेंगे, आपने बेसिक मैथ पढ़ा होगा, बेसिक मैथ में मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया है, बताया ना, हल कर लोगे? नहीं कर पाओगे? देखो आगे थोड़ा देख लो फिर। देखिए बच्चों, अनुपात का मतलब होता है एक प्रकार से भिन्न, यानी फ्रैक्शन ही होता है इसका मतलब। जैसे देखो यहाँ पे एक चीज समझ लो, जैसे पाँच बटा छः लिखा है ना, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं पाँच अनुपात छः।
समझ रहे हो? इसको ऐसे लिख सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं, दोनों का ही मतलब। तो अगर हम इसको लें इस तरह से तो ये आपका हो जाएगा दो बटा सात, उसके नीचे वन, क्योंकि दो बटा सात तो भिन्न के रूप में था ऑलरेडी, ठीक है। जैसे इसको हमने ऐसे कर दिया, वैसे इसको हम ऐसे भी कर सकते हैं, तो वैसे इसको हम पूरे को ऐसे कर सकते हैं। हाँ, इसके नीचे वन लिख देंगे, तो ये बाहर बाहर का गुणा हो जाएगा, अंदर अंदर का गुणा हो जाएगा। तो साथियों, प्यारे सहपाठियों, ये हो जाएगा दो अनुपाते सात, क्या हो जाएगा टू और सेवन। तो आप नीचे लिख दो, क्या लिखोगे, लिखो अतः, अतः बिंदुओं, अतः बिंदुओं माइनस थ्री कामा टेन और सिक्स कामा माइनस एट को, सिक्स कामा माइनस एट को जोड़ने वाले रेखाखंड को बिंदु, जोड़ने वाले रेखाखंड को बिंदु minus one comma six, minus one comma six दो अनुपात सात के अनुपात में विभाजित करता है, दो अनुपात सात के अनुपात में विभाजित करता है, ठीक है, हो गया। तो ये क्वेश्चन यहीं पे कंप्लीट हो गया। ओके डन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। आप इसको लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। तो प्यारे साथियों, क्वेश्चन कह रहा है वो अनुपात ज्ञात कीजिए जिसमें बिंदुओं वन कामा माइनस फाइव और माइनस फोर कामा फाइव को मिलाने वाला रेखाखंड एक्स अक्ष से विभाजित होता है। इस विभाजन बिंदु का निर्देशांक यानी कि कोऑर्डिनेट भी फाइंड कीजिए। फिर से समझिए, कह रहा है वो अनुपात ज्ञात कीजिए, वो रेशियो फाइंड कीजिए जो इन दोनों पॉइंट्स यानी वन कामा माइनस फाइव और माइनस फोर कामा फाइव को मिलाने वाले रेखाखंड एक्स एक्सिस से डिवाइड होता है, विभाजित होता है। इस विभाजन बिंदु यानी जो डिवीजन का ये पॉइंट है, इसका कोऑर्डिनेट भी फाइंड करना है। चलिए करें क्या इसको? ये क्वेश्चन होमवर्क कर लेना, क्योंकि मैंने इसके पहले के सारे बताए, इसके होमवर्क करना, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन भी होमवर्क करना, दो क्वेश्चन होमवर्क। छठा क्वेश्चन आ गया। चलिए होमवर्क करना ईमानदारी से, ये मत कहना कि ये कौन नहीं आ रहा है। अगर मैं दस क्वेश्चन में से आठ क्वेश्चन करवा रहा हूँ तो कम से कम दो तो आप होमवर्क करो ना भाई। इतने आलसी हो जाओगे तो जिंदगी नहीं चलने वाली है। कोशिश करो, गलत सही कुछ भी ट्राई करो, कहीं भी करके देख के करो, कैसे भी करो, लेकिन करो। छठा क्वेश्चन कह रहा है यदि बिंदु one comma two, four comma y, x comma six और थ्री कामा फाइव इसी क्रम में लेने पर एक समांतर चतुर्भुज के शीर्ष हों तो x और y ज्ञात कीजिए। एक बार फिर से सुनो क्या कह रहा है। कह रहा बिंदु यानी कि पॉइंट्स वन टू Four y six sorry x y three five, ये दो बिंदु हैं आपस में जो दिए हैं, एक्स और वाई के मान है, यानी भुज और कोटि हैं। कह रहा इसी क्रम में लेने पर, इसी क्रम में लेने का मतलब है कि पहला बिंदु वन टू है, दूसरा फोर वाई है, तीसरा एक्स सिक्स है, चौथा थ्री फाइव है। मतलब सीरियल से लेना है, सीरियल गड़बड़ नहीं करना। ऐसी स्थिति में एक समांतर चतुर्भुज के अगर ये शीर्ष हैं तो यक्स और वाई ज्ञात कीजिए। चलो भाई लूट लो लूट लो। आ, एक समांतर चतुर्भुज बनाएँगे। हम्म एक समांतर चतुर्भुज हम खींचेंगे। यहाँ तक दिख रहा हमें? हाँ हम्म ठीक है। तो एक समांतर चतुर्भुज हम लोग खींचने की भरपूर कोशिश करते हैं। आ, यहाँ हाँ तो लगभग में बनेगा, बहुत अच्छा नहीं बनेगा, आप लोग बना लेना सुंदर सा, ठीक है। तो साथियों अगर इसमें हम पहला इसको ए मान लें, हम्म तो इसका जो बिंदु है वो वन टू हो जाएगा। क्यों भाई वन टू हो जाएगा ना। इसको बी मान लें, कह रहा इसी क्रम में लेने पर, मतलब सीरियल से ही लिखना, गड़बड़ नहीं करना, तो गड़बड़ हो जाएगा। फोर और वाई। इसको अगर हम सी मान लें, ठीक जा रहे हैं ना, हाँ, तो सी वाला निर्देशांक क्या हो जाएगा चचा, एक्स और सिक्स। ये क्या हो जाएगा, एक्स और सिक्स। इसी तरह से ये डी हो गया, और डी का निर्देशांक क्या है, थ्री और फाइव है। हम्म डन। कह रहा इसी क्रम में लेने पर एक समांतर चतुर्भुज के शीर्ष हैं, तो यक्स और वाई ज्ञात कीजिए, यक्स और वाई ज्ञात कीजिए। चलिए कैसे ज्ञात करेंगे जरा आप सोचो एक मिनट। भाई यक्स और वाई यानी इनका अगर हम कुछ करेंगे आपस में तभी तो एक्स वाई का मान आएगा, नहीं तो कैसे आएगा। तो हम एक काम करेंगे, पहले पहले इनके हम विकर्ण फाइंड करेंगे। ये इनको यहाँ से मिला देंगे तो ये क्या हो जाएगा, डायगोनल हो जाएगा एसी, और बीडी को आपस में जब हम एट जोड़ देंगे तो ये डायगोनल हो जाएगा बीडी। इनके जो मिड पॉइंट है वो क्या आएँगे भाई, इन दोनों का मिड पॉइंट क्या हो जाएगा, अगर ये समांतर चतुर्भुज है तो ये जो दोनों डायगोनल हैं, दोनों विकर्ण हैं, एक दूसरे को आपस में समद्विभाजित कर रहे हैं कि नहीं। मतलब कहने का ये है कि अगर मैं इसका नाम पी रख देता हूं तो ये आपका डीपी और पीबी, एपी और बीसी, ये सब आपस में बराबर होंगे, हाँ होंगे ना। तो चलो इतना बना लो, इतनी कहानी। अब लिखिए, विकर्ण एसी का मध्य बिंदु बराबर विकर्ण बीडी का मध्य बिंदु, विकर्ण एसी का मध्य बिंदु यानी पी, ये बराबर होगा किसके, विकर्ण बीडी के मध्य बिंदु के बराबर होगा। आपस में ये बराबर होंगे। ये समांतर चतुर्भुज की प्रॉपर्टी होती है, परिमेय होती है, अगर आपने सीखा है तो। नहीं सीखा है तो आप समांतर चतुर्भुज के बारे में पहले पढ़िए जाके बेसिक कक्षा सात में, तब कक्षा दस में आइए। जीरो लेवल मैथ ज्वाइन करिए PVRstudy ऐप में अगर ये सब पल्ले नहीं पड़ रहा है, क्योंकि बाबू ये सब पढ़ने के लिए आपको बेसिक आना चाहिए, बेसिक थोड़ा मोड़ा नहीं, अच्छे से आना चाहिए। चलिए ठीक है, अब लिखिए विकर्ण एसी का मध्य बिंदु बराबर, यहाँ पे लिखो विकर्ण ए सी का मध्य बिंदु बराबर अब विकर्ण, देखो आप में जगह होगी तो दोनों आमने सामने लिखना, हमारे में जगह नहीं थी, बराबर विकर्ण बी डी का मध्य बिंदु, ठीक है, ठीक है ना बाबू, क्लियर। विकर्ण एसी का मध्य बिंदु बराबर विकर्ण बीडी का मध्य बिंदु, ये दोनों क्या करेंगे आपस में बराबर कर देंगे। तो हम क्या करेंगे, अब पहले इस मध्य बिंदु को फाइंड करेंगे। मध्य बिंदु कैसे निकालते हैं आप सबको पता है, सूत्र याद है, X one plus X two upon two वाला याद है ना, इसको देखो फटाफट, क्लियर है ना। आप यहाँ पे लिखो सूत्र, क्या लिखना है, X one X two upon two Y one Y two upon two, ठीक है, डन। चलो अब यहाँ पर एक चीज ध्यान देना बच्चा, ये आपका एक्स वन हो जाएगा, ये वाई वन हो जाएगा, ये आपका ए इधर आ भाई, ये एक्स टू हो गया, ये वाई टू हो गया। इन सारे मान को आप रखिए, यहाँ से आपका इस जानवर का नाम आएगा ना, मतलब मान आएगा ना। चलो रखो फटाफट। तो एक्स वन का मान क्या है चाचा, वन है। एक्स टू का मान क्या है, उधर चले जाओगे, यक्स है अपान टू। वाई वन का मान क्या है, यहाँ से टू है। वाई टू का मान क्या है, उधर से सिक्स है अपान टू। फाइनल में जब हम इसे हल करेंगे तो हम सबको पता है, आप सबको पता है क्या आएगा, कुछ ना आएगा। अभी हमें इसमें इतना ही नहीं करना है, हमें विकर्ण एसी का मध्य बिंदु को बीडी के मध्य बिंदु के बराबर करना है। अभी जो लिख के खुश हो रहे हो ना, ये तो सिर्फ एक का लिखे हो एसी का, इसी तरह से आप बीडी का भी निकालोगे इसी के आगे, हाँ ठीक है, इसी के आगे निकालोगे। तो इसको आप यक्स वन ले लोगे, इसको वाई वन, ऊपर दिख रहा है ना, आ, ये इसके लिए क्या हो जाएगा, एक्स वन वाई वन, ये हो जाएगा एक्स टू वाई टू, ठीक है, क्लियर। तो इसी के बराबर आगे में इस साइड को इसको भी करोगे तो X one plus X two. अब सूत्र को दो बार मैं लिखूं तो नहीं सही है ना भाई, इसके बराबर फिर सूत्र लिखूं, क्या मतलब है, लगा देता हूं मान, लिखूंगा नहीं। हाँ आप लोग चाहना तो इसके बराबर फिर से इसी सूत्र को उतार लेना, इसी को यहाँ पे लिख लेना, अच्छा लगेगा। इसी को पूरा इधर फिर लिख लो इसके लिए। हम्म, तो चलो एक्स वन, एक्स वन क्या है थ्री और X two four upon two, Y one plus Y two, Y one क्या है फाइव, वाई टू क्या है वाई है, तो five plus Y upon two. इतना क्लियर, डोंट वरी। क्वेश्चन को रिमूव करते हैं। अ, अब यहाँ से समझना, यहाँ पे आपको कुछ नहीं लगाना है, बराबर बराबर आप एरो लगा सकते हो, ऐसे एरो लगा सकते हो, हाँ तो देखिए बच्चा यहाँ पे एक चीज़ समझिए बाबू, आपको क्या समझना है, थोड़ा सा मैं इसको हल कर दूं अगर तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, नहीं तो मत करो। हमें इसमें यक्स और वाई का मान निकालना है, निकालना है ना। और एक्चुअली में हम इनको क्या कर रहे हैं, आपस में कंपेयर भी कर रहे हैं, आपस में बराबर भी कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ समझो कि जो यक्स का मान है वो क्या समझ में आया भाई, यक्स का मान हम आपस में इनकी कंपेयर करेंगे ना, ये यक्स वाई था, ये भी यक्स वाई है, तो यक्स वाला मान यक्स वाले के बराबर, वाई वाला वाई वाले के बराबर करके एक्स वाई के मान निकाल लेंगे, यही तरीका है, ठीक है। ये मैं तुम्हें समझाने के लिए तीर बनाया हूँ, तीर नहीं बनाना। हाँ चलो हो गया। अब लिखिए x का निर्देशांक बराबर करने पर, नीचे लिख लीजिए, x का निर्देशांक बराबर करने पर, x का निर्देशांक मतलब x के जो कोऑर्डिनेट है उनको इक्वल करने पर क्या बनेगा, ये ये बनेगा बाबू one plus x upon two equal ये सेवन अपान टू, भाई तीनों चार जुड़ जाएगा, सात हो जाएगा। हाँ तो यहाँ से हम निकाल लेंगे मान। तो भैया नीचे जगह है, आगे हल कर लेते हैं। ध्यान देना जहाँ पर बराबर लगा है वो तो एक लाइन है, जहाँ पर ये एरो लगा है इसका मतलब वो लाइन अलग है, याद रखना। जहाँ पर ये एरो लगा है तीर वाला वो लाइन अलग है, तो ये एक लाइन है, ये लाइन अलग है, ये जुड़ेगा तो है नहीं, इसमें तिरछा गुणा होगा तो दो और दो एक्स हो जाएगा, ये चौदह हो जाएगा। लेकिन एक काम करते हैं, हम ये सब काहे लफड़ा करेंगे, इतना इतना काहे करेंगे, हम बेसिक मैथ पढ़े हैं, यहाँ से दो से दो काट सकते हैं, तो ये हो जाएगा भाई one plus x equal seven, ठीक है। तो यहाँ से बाबू जब यक्स का मान हम निकालेंगे, हमें पता है वन उधर जाएगा घट जाएगा तो छः आएगा ना, क्यों मैंने सही लिखा कि नहीं, ठीक है ओके। अब आप नीचे लिखिए y का निर्देशांक बराबर करने पर, यहाँ पे लिखो, मैं लिखूंगा नहीं अब, y का निर्देशांक बराबर करने पर, तो y का निर्देशांक जब हम बराबर करेंगे भाई तो इन इनको इनके बराबर करेंगे, अभी मैंने बताया, ये हो जाएगा आठ बराबर five plus y upon two, ये एरो लगाएंगे यहाँ पर, याद रखना। अब लाइन बदल रही, फिर से एरो लगाएंगे। ये जो मैं एरो लगा लगा के लिख रहा हूँ, तुम्हारी कॉपी में जगह है ना, तो तुम पहले इसको लिखो इतना, फिर दूसरी लाइन में इसको लिखो इतना, फिर इसको लिखो, ऐसे नीचे ऊपर लिख लो, अच्छा लगेगा ज़्यादा। हमारे में जगह नहीं तो मैं यहाँ एडजस्ट कर रहा हूँ। इनका तिरछा गुणा करेंगे, हाँ यहाँ पे वन लिख लीजिए, तो ये सोलह हो जाएगा। हम्म ठीक है, एक क्रॉस मल्टीपल कर लोगे ना, आ, यहाँ पर ये चार आएगा कि आठ आएगा भाई, क्यों?
ये देखो, यहाँ समझो, आठ आएगा, दो से भाग हो जाएगा ना तो चार आएगा, ये फाइनल में चार आएगा। यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो रहा था। फाइनल में फोर ही आएगा, क्योंकि ये कट जाएगा ना आपस में, सॉल्व करेंगे। अब ये मल्टीपल करोगे, आठ आ जाएगा, ये हो जाएगा आठ बराबर पाँच धन वाई। यहाँ से वाई का मान निकालेंगे साथियों तो तीन आ जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं। कह रहा था यक्स और वाई के मान निकालने को ना, आप नीचे लिख लो, आता है यक्स बराबर एक्स बराबर छः और वाई बराबर तीन। क्या आया? एक्स बराबर छः और वाई बराबर तीन। नोट करिए, फटाफट आगे बढ़ते हैं, जल्दी करिए। इसमें किसी को कोई डाउट, कोई प्रॉब्लम, एनी क्वेश्चन बता दो। नहीं ना? चलो जल्दी करो। स्क्रीनशॉट लीजिए जो बच्चे इसे PVRstudy फेसबुक पेज पे देख रहे हैं या PVRstudy यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं। अगर आपने कोर्स लिया है और आप सिस्टम से पढ़ रहे हैं तो आपको पूरा कंप्लीट कोर्स इस ढंग से मिल गया होगा, बहुत मज़ेदार तरीके से। अगर आप भी कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, कम समय में पूरा मैथ सीखना चाहते हैं, नीचे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट करें जो चल रहा है, आप फुल कोर्स बहुत जल्दी ही पा सकते हैं और घर बैठे आराम से सीख सकते हैं। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर आ चुका है, क्वेश्चन नंबर आठवां, कक्षा दस की एनसीईआरटी गणित एक्सरसाइज 7.2 और क्वेश्चन नंबर आठ। साथियों इसमें नौ और दस दो क्वेश्चन बच रहा है, जिसको अभी हम तुरंत करवा देंगे, ये चैप्टर पूरा खत्म हो जाएगा एक्सरसाइज, ठीक है, 7.2 एंड हो जाएगा। क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए, बहुत ही आराम से। कह रहा है कि यदि ए और बी क्रमशः minus two comma minus two और टू कामा माइनस फोर हो तो बिंदु पी का निर्देशांक ज्ञात कीजिए, find the coordinate of P. ये फिगर मैंने बना दिया, लिख दिया, जिससे आपको थोड़ा आसानी हो। अभी मैं जब क्वेश्चन स्क्रीन से हटाऊंगा तो आपको और भी क्लियर दिख जाएगा, जो भी नहीं दिख रहा होगा वो भी दिख जाएगा, ठीक है। आगे कह रहा है पी का निर्देशांक ज्ञात कीजिए ताकि ए पी बराबर तीन बटा सात ए बी, ए पी बराबर क्या तीन बटा सात ए बी, देखो दिया है ना, हो और पी रेखाखंड ए बी पर ही स्थित हो। बहुत आसान है। ये जो पीछे मैंने गोचा है इसके चक्कर में नहीं पड़ना, इसको मत लिखना अभी, इसका काम लगेगा लेकिन थोड़ा रुकना। सबसे पहले साथियों हम लिखेंगे यहाँ पर दिया है, क्या दिया है भैया, देखो दिया है हमें एक इक्वेशन दिया जो स्क्रीन पे दिख रहा है, ए पी इक्वल तीन बटा सात ए बी ये दिया है। यहाँ से इसकी सहायता से हम इन दोनों का रेशियो फाइंड करेंगे कि जो P है बीच वाला बिंदु वो उन्हें किस अनुपात में विभाजित कर रहा है। अगर वो रेशियो हमें मिल जाएगा तो आसानी हो जाएगी हल करने में। क्वेश्चन मैं कुछ सेकंड के लिए हटाऊंगा, फिर आप दोबारा देख लेना। तो साथियों जब इनकी हम यहाँ पर वैल्यू फाइंड करेंगे क्रॉस मल्टीपल, तो ये seven A P equal three A B आएगा। यहाँ से A P upon A B equal आ, ये थ्री अपान, क्यों भाई यही हो जाएगा ना, हम्म, थ्री अपान सेवन ना। अब यहाँ पर समझना, यहाँ पर समझना, हम इसको ऐसा लिख सकता हूँ, ऐसा लिख सकता हूँ कि नहीं, ये तीन सात हो जाएगा, यानी ए पी तीन और ए बी सात। ध्यान देना, ए पी तीन है, ए पी ये कितना भाई, ये तीन है। और एक चीज ध्यान देना, ए पी है पी फॉर पैरट, हम्म, ए पी तीन मैंने लिख दिया पी फॉर पैरट वाला। अगला ए बी है, ध्यान रहे ना कि पी बी है, तो ये है ए बी, ये सात है, यानी हमें ये तो दिया ही नहीं, मिला ही नहीं, इतना कुछ करे फिर भी ना मिला, मिला है कैसे भाई? सीधी सी बात है, अगर हमें पता है ये पूरा सात है, इसमें आधा तीन दिया है, इसको कैसे करेंगे, घटा लेंगे ना, ट्रैक कर लेंगे ना इसमें से, तो इसका मान निकालेंगे, सात में से तीन घटा के चार आएगा। आप इतना छोटा चेला तो हो नहीं कि मैं तुम्हें ये भी बताऊं कैसे आया, इतना तो आप जानवे करते हो, क्योंकि आगे चार आ गया। अब हमारा काम बनता हो गया, यहाँ से ये एम वन हो गया, ये एम टू हो गया, ठीक है, डन। इतना आपने लिखा था ना, सबसे पहले आपको यहीं से शुरू करना है, ऊपर का कुछ नहीं लिखना है, ठीक है, हो गया। अब इतना आप यहाँ तक लिख लिए हो, तो अब नीचे लिखो बिंदु P के निर्देशांक के लिए, यहाँ नीचे लिखो बिंदु P, P for parrot के निर्देशांक के लिए, यानी for coordinate of P, okay. इसको मिटा रहा हूं, नोट कर लो, वीडियो रोक के। अब क्या करेंगे, बिंदु P के निर्देशांक के लिए उसके आगे अब ये सूत्र लिखेंगे, इसीलिए मैं इसको लिखा था सजा के। अब ये फार्मूला आप लिखेंगे ऐसे ही, और मैंने पहले लिखा इसलिए मुझे लिखना नहीं पड़ेगा, बनाया उल्लू ना, हाँ चलो। तो उसके आगे ये फार्मूला आप लिखो फटाफट, इसमें सारे मान ला ला के रख दो, वहां से पकड़ पकड़ के पटक दो। तो भाई एम वन का मान वहां से ले आओ तीन, एक्स टू, एक्स टू का मान वहां से ले लो दो, और एम टू, एम टू का मान four, X one, X one का मान ऊपर से ले लो ये, अपान कितना हो जाएगा एम वन और एम टू, यानी थ्री प्लस फोर, डन। कोई प्रॉब्लम, कोई परेशानी नहीं। M one, M one three, Y two, Y two मतलब minus four, M two, M two मतलब फोर, वाई वन, वाई वन ऊपर है माइनस का two, M one plus M two यानी तीन प्लस चार। इसमें किसी को कोई परेशानी नहीं।
तीन का दो में गुणा छः और ये प्लस माइनस चार दूना आठ, ये नीचे सात, ठीक है, डन। ये भाई गुणा करोगे माइनस का बारह और ये माइनस का चार दूना आठ अपान ये सेवन, इसमें कोई दिक्कत नहीं। इस तरह से इनको हल करेंगे, ये आएगा आपका माइनस का दो बटा सात और ये आएगा माइनस का बीस बटा सात। कोई परेशानी नहीं ना, ठीक है। ये क्या हो गया, बिंदु पी का निर्देशांक हो गया। क्या हो गया, आप लिख लो बिंदु पी का निर्देशांक। अतः आगे लिखो बिंदु पी का, या फिर ऐसे लिख दो अतः पता रहने दो, छोड़नो। तो लिखो यही बिंदु पी का निर्देशांक, यही बिंदु पी के निर्देशांक हैं। बिंदु पी के क्या हैं, निर्देशांक हैं, मतलब कोऑर्डिनेट हैं। बस हो गया, कहानी खत्म, बस इतना इनकी कहानी थी। क्वेश्चन नंबर आठवां समाप्त हुआ। अब क्वेश्चन नंबर नौ जो है आप उसे होमवर्क करोगे। क्वेश्चन नंबर दस मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर अगला आप होमवर्क करेंगे। क्वेश्चन नंबर दस मैं आपको बताऊंगा, जो कि मैं आपको दिखा रहा हूं स्क्रीन पर, बस थोड़ी ही देर में। नाइन नंबर क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। कह रहा बिंदुओं माइनस दो कामा दो और दो कामा आठ को जोड़ने वाले रेखाखंड ए बी को चार बराबर भागों में विभाजित करने वाले बिंदुओं के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। साथियों ये क्वेश्चन जैसे खत्म हुआ था आपको तुरंत वीडियो रोक करके इसको लिखना चाहिए। हाँ, अब मैं इधर से ये नहीं बताऊंगा कि चचा नोट करो नोट करो नोट करो, तुम्हारा दिमाग भी साथ साथ में चलते रहना चाहिए। क्वेश्चन नंबर नौ, सभी बच्चे बताओ कर लोगे कि नहीं? देखो भाई कमेंट के चक्कर में ना पड़ो, कमेंट आपका सर रिप्लाई करेंगे लिख करके। मैं कमेंट पढ़ता हूं तो क्लास मज़ेदार नहीं हो पाती है, और हमारा उद्देश्य पढ़ाना है, अब सिर्फ कमेंट पढ़ना नहीं है। कमेंट पढ़ पढ़ के हम हो गए परेशान, समझ रहे हो ना चाचा लोग, जो सोच रहे मेरा नाम ले लो, कौन तुम आसमान में तीर मार के आए हो? हाँ, कौन तुम आसमान में छेद कर दिए तुम्हारा नाम ले लें, काहे ले लें? चलो नहीं बाबू, गुस्सा नहीं होने का, समझिए। अगर हम आप लोगों का नाम लेते हैं, हज़ार बच्चे भी जुड़े हैं तो हज़ार मिनट लग जाएगा, क्लास नहीं पर चल पाएगी। क्वेश्चन पढ़िए, कोई बताएगा क्या है ये? कुछ लोग सोच रहे होंगे बहुत कुछ, दारू नहीं है। चलो कह रहा बिंदुओं, तो मैंने पढ़ी लिया, आप समझ गए, इसको होमवर्क कर लेना, नहीं आएगा तो बताना। ए भाई अगला नेक्स्ट क्वेश्चन कहाँ गया, दस वाला लास्ट क्वेश्चन दिखाओ, नहीं है क्या? आ, मुझे लग रहा है गायब कर दिया का, एक मिनट रुकना।
लीजिए लास्ट में मिल ही गया, बहुत खोजना पड़ा इसे, काफ़ी डिस्टर्ब कर दिया था इन लोगों ने। क्वेश्चन दसवां पढ़िए। कह रहा है एक समचतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष इसी क्रम में three comma zero, four comma five, minus one comma four और minus two comma minus one है। क्या करना है? समचतुर्भुज का हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है जिसके शीर्ष इसी क्रम में दिए गए हैं, जो सीरियल आपको दिया गया है। भाई आ, इसमें एक संकेत भी दिया है। संकेत में क्या कह रहा है? कह रहा है कि समचतुर्भुज का जो क्षेत्रफल होता है एक बटा दो उसके विकर्णों का गुणनफल, मतलब ऐसा हमें इसमें करना है। और ये सूत्र होता भी है, जिनको नहीं याद है उनके लिए दिया है, ये पेपर में भी आपको सूत्र ऐसे दिया रहेगा, लेकिन जरूरी नहीं है, आप याद रखना। चलो देखिए साथियों, मैंने फिगर आपके लिए ऊपर बना दिया है, आप फिगर ध्यान से देखिए और इससे संबंधित कुछ बातें भी मैंने बगल में लिख दिया है, जिससे कि जल्दी हो जाए आपके लिए, ठीक है, ज़्यादा टाइम ना लगे, नहीं तो बहुत लंबा हो जाएगा। ये इस तरह से दिया है आपको, क्वेश्चन में कह रहा है, मैंने सीरियल से रख दिया ए बी सी और डी के मान। कह रहा है इसका क्या करना है, क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो भैया इसका क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए पहले हम इसका विकर्ण तो निकाल लें, क्योंकि इसका जो क्षेत्रफल का सूत्र होता है वो एक बटा दो क्या होता है, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो उसके विकर्णों का गुणनफल। मतलब हमें दोनों विकर्ण का गुणनफल करना होगा, तो हमारे पास जब विकर्ण दिए रहेंगे तभी तो गुणनफल करेंगे, हमें तो विकर्ण उकर्ण पता है नहीं। तो चलो निकाल लेते हैं। ये क्या है, एसी को मिलाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक विकर्ण हो जाएगा। बीडी को मिलाएंगे तो एक विकर्ण हो जाएगा। इसका कटान बिंदु क्या आ जाएगा, बीच में आएगा, कुछ भी लिख दो या ना लिखो कोई मतलब नहीं है। तो हमें क्या करना है, एसी फाइंड करना है और बीडी फाइंड करना है। तो हमें मध्य बिंदु नहीं निकालना है कि हम वो सूत्र लगा दें एम वन एम टू वाला, नहीं, हमें इसकी पूरी दूरी निकालनी, लंबाई, चाहे लंबाई बोलें या दूरी बोलें, मतलब एक ही हुआ ना। तो इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी निकालेंगे, मतलब कितनी लंबी है ये, यहाँ से मान रखेंगे। आप इसको एक्स वन मान लो, वाई वन, हाँ, और ये X two Y two, clear. मान ला के रख दीजिए। एक्स टू का मान क्या है भाई, एक्स टू का मान वहाँ से ले लो, अब माइनस वन और माइनस एक्स वन का मान यहाँ से थ्री, इसका होल स्क्वायर, और प्लस वाई टू का मान वहाँ से ले लो फोर माइनस वाई वन का मान जीरो और ये होल स्क्वायर। ये आपका अंडर रूट में ऐसे ही रहेगा, क्लियर, ये स्क्वायर रहेगा, याद रखना एक बात। अब यहाँ से आप धीरे धीरे समझना, ये माइनस फोर का होल स्क्वायर और प्लस ये फोर का होल स्क्वायर।
ये फाइनल हो जाएगा आपका चार चौका सोलह धन सोलह। आपको पता है कि ये बत्तीस आएगा और बत्तीस का वर्गमूल निकालना आप सबको पता है कि फोर अंडर रूट दो आएगा। अब इतना बच्चा तो हो नहीं, कक्षा दस में पढ़ रहे हो। ये आपका क्या मान आ गया? ये आपका ए सी आ गया बाबू, ध्यान रखना, ये क्या आ गया? ए सी, ये ए सी की वैल्यू आ गई, ठीक है। इसी तरह से हम बी डी का वैल्यू फाइंड कर लेंगे। इसको लिख लीजिए, फिर मैं मिटा रहा हूँ, जल्दी करिए। चलो मैं बी बी डी का वैल्यू इधर साइड में फाइंड कर देता हूँ, जिससे कि आपको दिक्कत ना हो। क्वेश्चन मैंने हटा दिया है, ठीक है। आप लिख लो इसी प्रकार, इसी प्रकार बी डी बराबर क्या, बी डी बराबर, इसमें एक को एक्स वन वाई वन मान लीजिए, एक्स वन वाई वन, और एक को ऊपर तो जगह है नहीं, इसको एक्स टू वाई टू, यानी एक्स टू की जगह पर माइनस दो, वाई टू की जगह पर माइनस वन। तो साथियों इसी तरह से फार्मूले में मान रखेंगे, डायरेक्ट हम मान रख देंगे। एक्स टू का मान क्या है, ऊपर से अगर देखो तो माइनस वन है, हाँ, फिर सूत्र में माइनस होता है, और एक्स वन, एक्स वन का मान यहाँ पर फोर है, तो ये हो जाएगा फोर का होल स्क्वायर, बीच में प्लस का साइन होता plus y two, y two का मान बच्चों यहाँ से लेंगे तो ये माइनस वन है, आप इतना तो जान ही रहे हो, और minus y one, y one का मान क्या है बच्चा, माइनस का पाँच है, में किसी को कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। हाँ, ये माइनस चार और एक, इसका जो भी हल होगा आप करके देखो, मुझे बताओ, मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है। एक्स टू का मान मुझे कुछ गड़बड़ लग रहा है भाई, एक्स टू का मान, एक मिनट, एक्स टू यहाँ से देखो, एक्स टू ये दो दिया यार, यही तो मैं सोच रहा था, ये माइनस का दो दिया है, तो माइनस दो और माइनस चार इन दोनों को जोड़ोगे तो क्या हो जाएगा, आप सबको पता है माइनस छः का होल स्क्वायर हो जाएगा, और धन ये भी माइनस छः का होल स्क्वायर हो जाएगा, भाई ये भी जुड़ जाएगा आपस में। हाँ, तो फाइनल में ये छत्तीस और ये छत्तीस, यानी कुल मिला के जोड़ने पर हो जाएगा बहत्तर, कितना हो जाएगा सेवेंटी टू। अब इसके अगर आप वर्गमूल फाइंड करोगे तो आप सबको पता है बेटा इसके वर्गमूल हो जाएंगे सिक्स अंडर रूट दो, इतना सबको पता है। अब ये तो है नहीं कि आपको वर्गमूल नहीं आता, इसे नोट करिए, लिख लीजिए, स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ। ये आपका हो गया बी डी। अगर आप हमारे अकॉर्डिंग सिस्टम से चलेंगे तो आप बहुत जल्दी सीख जाएंगे, इसमें कोई डाउट नहीं किसी को, ठीक है। अब हमें सूत्र लगा देना है, छोटा सा जो फार्मूला आपका होता है उसको लगाना है और फटाफट आपका मान निकाल लेना है। हाँ, लिखोगे समचतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर, इतना आपने लिख लिया होगा तो लिखिए।
समचतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर, लिखो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल बराबर एक बटा दो गुणे विकर्णों का गुणनफल, यही तो था ना, मल्टीपल ऑफ डायगोनल। तो इसमें दो डायगोनल हैं भाई, दो ही डायगोनल होते हैं किसी भी रेम्बस में ना, ये रेम्बस ही तो बन रहा है। चलो, तो यहाँ पर हमने इनके जो नाम दिए हैं वो ए सी और बी डी दिए हैं भाई, ए सी और बी डी आए थे, तो इनके मान रख दो, एक बटा दो। ए सी का मान क्या आया था, अभी अभी आया था, अभी अभी आया था ए सी का मान फोर रूट टू ना, यही तो आया था फोर रूट टू, मैं देख लेता हूँ, हाँ फोर रूट टू आया था, यही आया था ना, चूंकि बत्तीस आया था, बत्तीस का फोर रूट टू आएगा, और ये सिक्स इंटू अंडर रूट दो, यही तो आया था कि कुछ और आया था। इसमें जब आप इसका गुणा करोगे चार होगा, चार का वर्गमूल दो हो जाएगा, छः चौके चौबीस हो जाएगा। फाइनल में आप कर सकते हो एक बटा दो, हाँ, या फिर आप ये भी कर सकते हो, यहाँ पर फाइनल में इनको ऐसे काट भी सकते हो, दो दूना चार, ये दो आएगा। कुल मिला के कुछ भी मत लिखो, डायरेक्ट आंसर लिखो भाई। इनका गुणा कर दो, छः दूना बारह, बारह और इनका हो जाएगा दो, फाइनल में ट्वेंटी फोर। क्या निकालना था, क्षेत्रफल ना, क्षेत्रफल निकालना था। स्क्वायर क्या आएगा, वर्ग इकाई, हिंदी में लिखो, हिंदी में पढ़ रहे हो ना, वर्ग इकाई, नहीं तो आप स्क्वायर यूनिट लिखते, स्क्वायर यूनिट इंग्लिश वाले। तो साथियों इसी क्वेश्चन के साथ आपका पूरा का पूरा एक्सरसाइज 7.2 एंड होता है। अगर इसमें आपके मन में कोई डाउट है तो आप उसे हमें कमेंट करके निसंकोच बताइए, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, कुछ भी पूछना है बताइए, हम बताएंगे। अगर आप लोग कमेंट के चक्कर में पढ़ेंगे तो बेटा देखो कमेंट पढ़ना आसान नहीं होता है, फिर क्लास डिस्टर्ब हो जाती है। माफ़ी चाहते हैं आप लोगों से। अगर कोई भी आपका सुझाव है आप कमेंट करिए। नीचे डिस्क्रिप्शन में देखिए आपको दिया है, टाइम स्टैंप दिया है कि किस मिनट किस सेकंड पे कौन सा क्वेश्चन कराया गया है। आप जा करके चैप्टर चैप्टर उसको देख लीजिए, अलग अलग दिया गया है, उस पर आप क्लिक करोगे चलने लगेगा। जैसे क्वेश्चन नंबर आठ, वहाँ पे लिखा होगा पैंतीस मिनट छत्तीस सेकंड बारह सेकंड दस सेकंड, क्लिक करो वो क्वेश्चन पे चले जाओगे, ठीक है। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट करिए। मिलते हैं 7.3 में अगली क्लास में, इंतजार करिएगा। क्लास का टाइम इस समय यूट्यूब पर फ्री चल रहा है सुबह आठ बजे, और अगर आप क्लास को लिए हैं PVRstudy ऐप में तो आपको पूरा पैकेज मिल जाएगा, आप चाहे जब पढ़ो।